Hello and welcome to CivilsDaily. आज है सैटरडे और सैटरडे को क्या करते हैं हम लोग, कवर करते हैं Places In News. तो places in news thru maps. तो पिछले दो बार के अगर Places In News आपने नहीं देखे तो प्लीज उनको देख लीजिए, क्योंकि एवरी सैटरडे इसकी कवरेज होती है और प्रीलिम्स के लिहाज से जो इंपॉर्टेंट है उस पर हम लोग बातचीत करते हैं। अब ये क्या है, पहले स्टार्ट कर लेते हैं आज का places in news. Wetlands day second February को आप जानते हैं मनाया जाता है। दो नए रामसर साइट्स की अनाउंसमेंट हुई सुल्तानपुर से। सुल्तानपुर एक जगह है, वहां से अनाउंसमेंट होती है। और खिजड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या खिजाड़िया जो कि है गुजरात में, और दूसरा है बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। बखीरा कहाँ पड़ता है? बखीरा है उत्तर प्रदेश में, एक जगह है संत कबीर नगर, गोरखपुर के पास किस एक, एक डिस्ट्रिक्ट है ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में, वहां का बखीरा लेक भी है एक। तो बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को रामसर साइट घोषित किया गया है, साथ में खिजड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अगर आप ये मैप देख पा रहे हो, ये है गुजरात का मैप और यहाँ पर है नल सरोवर बर्ड पार्क। याद रखिएगा नल सरोवर कहाँ पर है, गुजरात में। पेलिकल्स और वाटरफॉल्स वगैरह आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। This is Khijadiya bird sanctuary, wildlife sanctuary भी इसको बोलते हैं। ये बर्ड्स के लिहाज से दरअसल ये है, तो याद रखिएगा ये खिजड़िया बर्ड सेंचुरी या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पर है। तो this is Gujarat को में है और इसको भी रामसर साइट इस बार घोषित किया गया। बाकी भी देख लेते हैं। गिर नेशनल पार्क यहाँ पर है, पोरबंदर बर्ड सेंचुरी है, now this is Vansda और Vansda national park, then Purna, then Shoolpaneshwar wildlife sanctuary. याद रखिएगा इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है इस नाम से, Shoolpaneshwar wildlife sanctuary, where is it? This is in Gujarat. Now this is Jambughoda wildlife sanctuary, this is in Vadodara, and this is wild ass sanctuary, then Kutch bird sanctuary. याद रखिएगा ये तमाम चीजें। और रामसर साइट्स क्या होती हैं? इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के एक वेटलैंड्स होते हैं जिसकी अनाउंसमेंट हुई थी 1971 में, यूनेस्को में कन्वेंशन हुआ था वेटलैंड के ऊपर। रामसर ईरान में एक जगह पड़ती है, इसलिए इसको रामसर कन्वेंशन बोलते हैं और रामसर साइट्स बोलते हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय महत्ता के वेटलैंड्स उनको हम लोग बोलते हैं। ये मुझे मैप मिला तो मैंने कहा ये आपके साथ शेयर करते हैं। गुजरात का मैप है, this is Khijadiya. और मुझे बखीरा उत्तर प्रदेश का कोई साफ मैप नहीं मिल पाया, इसलिए मैंने वो इसमें शामिल नहीं किया। लेकिन अगली न्यूज़ देख लेते हैं। जब वेटलैंड मतलब रामसर साइट्स जब घोषित हो रही थी तो एक सवाल ये आया वेटलैंड्स के स्तर पर कि गोदावरी एस्चुरी जो है उसको क्यों नहीं रामसर साइट घोषित किया जा रहा, बल्कि जबकि वो भी जो है गोदावरी एस्चुरी जो है कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, तो वो भी एक one of the rare rarest eco region है अर्थ पर, because it is a home to second largest mangrove cover after Sundarbans. और कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में 115 एंडेंजर्ड फिशेस कैट रहती हैं, ऑलिव रिडले टर्टल्स हैं, इंडियन स्मूथ कोटर कोटेड ओटर हैं, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स हैं। अब ये पड़ता कहाँ पर है ये देख लेते हैं। गोदावरी एस्चुरी और गोदावरी एस्चुरी है कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। और कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पड़ती है, ये आपको दिख रहा होगा <clears throat> मैप में, ये है कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। तो this is Coringa wildlife sanctuary और ऊपर आप देख पा रहे होंगे उसके ऊपर this this is this is Kambalkonda, है ना। तो Kambalkonda wildlife sanctuary, then Coringa wildlife sanctuary, then next is Krishna wildlife sanctuary, है ना। तो ये आंध्र प्रदेश में ये सारी चीजें पड़ती हैं, ठीक है। तो काकीनाडा, दिस इज काकीनाडा वाला area. Then this is Papikonda wildlife sanctuary. Then अगर आप यहाँ और आएंगे तो Shri Venkateswara, then Kaundinya, then Gundla, Brahmeswaram wildlife sanctuary, then Krishna. तो आपको, और ये याद रखना, ये बहुत नया नाम है, मतलब एटलीस्ट जब हम पढ़ रहे थे तो अगर आपसे पूछा जाए Shri peninsula wildlife sanctuary कहाँ पर है, तो ये तो तय है कि पेनिनसुला एरिया पर होगा, लेकिन किस स्टेट में होगा, तो ये स्टेट आपका पड़ता है आंध्र प्रदेश। तो peninsula Narasimha wildlife sanctuary is in Andhra Pradesh. तो अगर आपको आ जाए, और यहाँ पर उड़ीसा का एरिया पड़ता है ना, आंध्र प्रदेश से ऊपर जाएंगे, दिस वन इज उड़ीसा और दिस इज वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो ये आपका हुआ, ये एरिया आपका आंध्र प्रदेश वाला, और this is Odisha and this is West Bengal. तो अगर आपको नॉर्थ टू साउथ लगाने को आ जाए तो याद रखिएगा, यहाँ तो आपको पता ही होंगे, एंड देन यहाँ पर याद रखिएगा this is Kambalkonda, this is Coringa और कृष्णा। कोरिंगा याद रखिएगा बिकॉज गोदावरी एस्चुरी यहाँ पर है, ठीक है। This is why this was in news. तो ये काफी निराशा हुई वहां के लोगों को कि वेटलैंड्स डे पर उम्मीद कर रहे थे कि कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी रामसर साइट्स में लाया जाएगा गोदावरी एस्चुरी की वजह से, लेकिन नहीं लाया गया। This was in news. Now next is Sela Pass tunnel project. BRO ने बनाया है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। क्या करेगा? कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा तवांग, तवांग तक की। अरुणाचल प्रदेश में तवांग है जिसको चाइना अपना एरिया बताता है। दिस इज तवांग एरिया, और यहाँ पर ये आप जानते ही हैं, ये पूरा एरिया फिर <clears throat> चाइना वाला आ जाता है। तो बोलते हैं कि ये इनका एरिया है, जो कि जिस तरीके से तिब्बत उनका एरिया है, तवांग उनका जैसे एलएसी वाले एरिया पे वो अपना अधिकार बताते हैं, अरुणाचल के कुछ एरिया में बताते हैं, तो तवांग को भी वो अपनी टेरिटरी मानते हैं, कहते हैं कि क्लेम्ड है, मतलब चाइना ने क्लेम किया हुआ है कि ये हमारा एरिया है, तो लेकिन है इंडिया का एरिया। तो तवांग से कनेक्टिविटी ऑल वेदर तक बनी रहे ताकि एक स्ट्रेटेजिकली नजर रखी जा सके कि वहां पर अरुणाचल के इस एरिया में चाइना की क्या एक्टिविटीज चल रही हैं। और भी वैसे भी इम्पोर्टेंट था, मोनेस्ट्री भी वहां पर है, आप जानते हैं, बहुत ही सेक्रेड एक स्थल माना जाता है, पवित्र स्थल है। तो तवांग से कनेक्टिविटी रहे इसलिए सेला पास टनल बनाई गई। अब ये दिस इज सेला पास, यहीं पर है तवांग में सेला पास। सेलांग सेला पास से ईटानगर तक की आपकी कनेक्टिविटी यहाँ पर रहेगी। तो यहाँ पर ये बन रहा है आपका टनल प्रोजेक्ट, है ना। This is tunnel, this is Bhutan का एरिया, यहाँ पर ऊपर आपका पड़ता है आ, सारा का सारा।
तिब्बत चीन, चाइना। तो दिस इज अरुणाचल प्रदेश का मैप और नीचे असम पड़ता है। अगर इस मैप को आप देखें तो आपको रिवर्स का भी अंदाजा हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग इसको बोलते हैं कामेंग, ईस्ट कामेंग, वेस्ट कामेंग। यहाँ पर आप बोलते हैं सुबनसिरी वाला, ठीक है। यहाँ पर दिबांग वैली, तो आप, आप दिबांग, लोअर दिबांग, अपर दिबांग, है ना, Siang, upper Siang, eastern Siang, then this is Lohit, then this is Tirap, then this is Changlang. अब आप रिवर्स देखते हैं तो Kameng river, Siang river, Dibang river, है ना, सुबनसिरी रिवर, लोअर सुबनसिरी ये एरिया, देन लोहित रिवर, है ना, चांगलांग, ये आप देखते हैं। तो अगर आपको ये पता है तो आपको इससे अंदाजा बड़ी आसानी से इन चीजों से लग जाएगा, है ना। तो याद रखिएगा तवांग ये रहा, मतलब यहाँ पर भूटान से लगता हुआ एकदम बगल में है, ऊपर है, तो ईस्टर्न वेस्टर्न मोस्ट एक तरीके से बोल सकते हैं ऑफ अरुणाचल प्रदेश तवांग का एरिया है, ठीक है। नाउ मेजर पासेस देख लीजिए फटाफट से इंडिया के कौन कौन से हैं, आ, क्योंकि हम अब देख रहे हैं तो ईस्ट टू वेस्ट और वेस्ट टू ईस्ट देखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप सेला पास देख लीजिए, देन बॉमडीला देख लीजिए, देन देख लीजिए यहाँ पर आपका कुमजाओ और देन दिस इज लास्ट में दीफू पास, ठीक है। तो ये कभी कभी आ जाता है। जेलेपला और नाथुला हम जानते हैं सिक्किम में है, राइट, और आमतौर पर ये न्यूज में रहता है। तो ना अगर आपको पूछा जाए कि दीफू, सेला पास, नाथुला पास और माना पास, इनको ईस्ट टू वेस्ट लगाइए, तो ईस्ट टू वेस्ट कैसे लगाएंगे? सबसे पहले आएगा दीफू पास, देन आएगा सेला पास, देन आएगा नाथुला पास या जलेपला पास, देन आएगा माना पास, है ना, सॉरी लिपुलेख पास, ठीक है, माना पास भी, ठीक है, तो आप माना ले लीजिए, लिपुलेख ले लीजिए, कोई भी, तो ईस्ट टू वेस्ट आएंगे, दोनों वेस्ट में ही है, ठीक है। नाउ दिस इज आपका एरिया और यहाँ पर लिपुलेख पास, माना पास, Shipki La Himachal, then this is Rohtang pass Himachal, Baralacha La, this is in Himachal, then Banihal pass बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बनिहाल पास है। यहाँ पर कौन सा है? पीर पांजाल, जोजिला। जोजिला आप कश्मीर से और लद्दाख जा रहे हों तो आप जोजिला पास बीच में बढ़ता है, so this is Zojila pass, याद रखिएगा। अगर आपको नॉर्थ टू साउथ लगाने के लिए आ जाए तो कैसे लगाएंगे? आ, सबसे पहले ऊपर कौन सा, ऊपर कौन सा आएगा? जोजिला पास आएगा, देन नीचे आएगा पीर पांजाल पास आएगा, देन कौन सा आएगा? देन बनिहाल पास आएगा, देन कौन सा आएगा? सबसे नीचे आ गया तो फिर लिपुलेख पास आ जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आपको ये पासेस देखने हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि ईस्ट के अगर आप याद रखेंगे ज़्यादा बेहतर रहेगा, वेस्ट के तो आप रोज़ हम लोग मैप कभी ना कभी वेस्ट, वेस्ट का नॉर्थ का देखते रहते हैं, लेकिन नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप हम लोग बहुत कम देखते हैं, इस वजह से मैं इस पर आपके लिए जोर दे रहा हूँ, ठीक है। तो जोजिला देख लिया, पीर पांजाल देख लिया आपने, बनिहाल देख लिया, बाड़ाला चला देख लिया, शिपकिला देख लिया, काराकोरम ये रहा, बिल्कुल टिप पर है। और इसके बाद आपने रोहतांग पास, रोहतांग की तो इतनी ज़्यादा शूटिंग्स आपने मूवीज़ में देखी होंगी, है ना। और शिपकिला देख लिया, माना देख लिया, लिपुलेख दर्रा देख लिया, जलेपला, नाथुला देख लिया, सेला देख लिया, बॉन्डीला देख लिया, कुमजोआंग देख लिया और दीफू देख लिया। चलिए <clears throat> ये पहले भी कर चुके हैं कर्च, इसलिए मैंने लिया क्योंकि because कर्च स्ट्रेट जो है वो न्यूज में थी। कर्च स्ट्रेट कहाँ पड़ती है? This is Crimea वाला एरिया और दिस इज रशिया, इन दोनों के बीच में जोड़ता है कर्च स्ट्रेट। रशिया ने जब क्रीमिया को एनेक्स किया था तो कर्च स्ट्रेट पर उसका कब्जा हो गया था और यहाँ से निकलने वाले शिप्स पर वो बहुत ज्यादा नजर रख रहा था और यूक्रेन में जो सामान जा रहा था, शिप्स जा रही थी, उनको वो जाने से मना कर रहा था। तो दोनों के बीच में, यूक्रेन और रशिया के बीच में एक समझौता हुआ और दोनों ने तय किया कि भैया कर्च स्ट्रेट जो है हम लोग इसको देखेंगे। तो आपको, तो आपको सी ऑफ अजोव देखना है, कर्च स्ट्रेट देखना है। तो कर्च स्ट्रेट कहाँ पड़ती है? क्रीमिया और रशिया के बीच में। Sea of Azov, then Black Sea, then this is Marmara, then Aegean Sea, then Mediterranean Sea. इस पे आप जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं। ये जो आप एरिया देख रहे हैं बाल्टिक सी वाला, अब आपको हैरानी होगी ये जानकर कि ये जो यहाँ पर एरिया है ना कैलिनिनग्राड, इसको कैलिनिनग्राड बोलते हैं, ये रशिया का एरिया है। अब इसके बीच में क्या पड़ रहा है? लिथुआनिया पड़ रहा है, यहाँ पड़ रहा है पोलैंड और यहाँ पड़ रहा है लाटविया। तो अब सोचिए कि रशिया यहाँ खत्म हो जाता है लेकिन इसका एक हिस्सा यहाँ पर है, तो ये दरअसल एक्सक्लेव है, यानी ये रशिया का एरिया था, उनको वापस दे दिया गया कि भैया ये आपका एरिया है, और एक संधि हुई थी, एक ट्रीटी हुई थी उसके तहत। इसके बारे में आप पढ़िएगा, लेकिन मैंने आपको केवल इसलिए बताया कि अगर आपको मैप में आ जाए कभी भी इस तरीके का कि वेयर, uh, कैलिनिनग्राड किसके अंडर आता है और बाल्टिक सी में पड़ता है, तो आप जवाब देंगे रशिया। ठीक है, अब नॉर्ड स्ट्रीम भी यहाँ से निकल रही है। नॉर्ड स्ट्रीम क्या है? एक गैस की पाइप, एक गैस की लाइन है जो जर्मनी से रशिया के बीच में जाएगी, और इसका विरोध इसलिए यूक्रेन और पोलैंड कर रहे हैं। पहले वेस्टर्न पूरे यूरोप को रशिया से जो सप्लाई होता था वो यूक्रेन और पोलैंड से होते हुए जर्मनी में होता था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ से बाईपास करके, क्योंकि यूक्रेन और रशिया का भी एक पंगा चल रहा है, तो उसको बाईपास करते हुए रशिया से जर्मनी डायरेक्ट ये लाइन बिछाने की बात चल रही है। This is Vyborg Ust-Luga to Greifswald. तो ये है, ये आपका पूरा रशिया से जर्मनी के बीच में नॉर्ड स्ट्रीम इसको बोला जा रहा है, और ये है एरिया रशिया का। नेक्स्ट, ओमान न्यूज में था, director general of, secretary general of minister of defence of Sultanate of Oman was on visit on India. तो हमको ये देखना है कि ओमान में क्या क्या चीज है। दुक्म एयरपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इंडिया को उसका एक्सेस है पोर्ट ऑफ दुक्म का ओमान में for military use and logistical support, ठीक है। तो ये एक, uh, तो ये दुक्म हमको देखना है कहाँ पड़ता है दुक्म। दुक्म ये देखिए, दिस इज ओमान का मैप, मैंने आपको बताया था यू याद रखना है, यू, यू मतलब वाई ओ यू, तो यमन, ओमान और यूएई है ना। तो this is the code word to remember border countries वहां पर जो पड़ रही हैं एकदम अरब सी से लगती हुई। तो यमन, दिस वन, ओमान और यूनाइटेड अरब एमिराट्स, ये गो, ये आपका ही है दुक्म, दुक्म पे port, this is Duqm port. और यहीं पर आपको याद रखना है सालालाह पोर्ट। तो this is Salalah port, this is Duqm port, और यहाँ पर एक सुहर पोर्ट भी है, लेकिन आपको दुक्म याद रखना है कहाँ पर पड़ता है, ओमान में पड़ता है। अब यहाँ पर gulf of Masirah, gulf of Masirah कहाँ पर है? दिस इज ओमान का जो ये एरिया है ना, मसिरा आइलैंड, यहीं पर है। This is gulf of Masirah.
ठीक है, गल्फ ऑफ ओमान आप जानते हैं। यहीं पर एक आपको पेनिनसुला अगर आ जाए, वेयर is Musandam peninsula या मसंदम पेनिनसुला, तो ये कहाँ पड़ता है? दिस वन, यूएई का जो एरिया है ये है मसंदम पेनिनसुला। आपने कभी ध्यान दिया क्या नहीं दिया? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के पास में this is Persian Gulf, this is Gulf of Oman, Iran, और दिस इज यूएई का area, this is Musandam peninsula, बिल्कुल टिप पर है, इसलिए इस, यहाँ पर आप देखना जरूरी है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ से निकलती है? यूएई से और ओमान से। क्या यमन से निकलती है? नहीं निकलती, यूएई और ओमान का एरिया ये है। और ये this is Duqm airport, this is Salalah, this is Sohar. Next, scientist ने एक डिस्कवर किया है coral reef coast of Tahiti पर। Where is coast of Tahiti? French Polynesia का अगर आपने कभी मैप एरिया देखा हो, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका के बीच में पड़ता है। ये जो एरिया है ना, ये पड़ता है आपका किरीबाती के इधर, ये वाला ये जो पूरा एरिया पड़ता है, this is this whole area is French Polynesia. इसका सबसे बड़ा आइलैंड जो है सेंट्रल पैसिफिक ओशन में वो है ताहिती। और ताहिती क्या है, वॉल्केनिक एक्टिविटी से फॉर्म हुआ था और seventy percent of French Polynesian population lives here. तो दिस इज ताहिती। और यहीं पर जो है कोरल रीफ जो है ताहिती के कोस्ट पर डिस्कवर हुई है और इसलिए ये न्यूज में था, तो आपको पता होना चाहिए वेयर इज ताहिती। तो if you see this is Tahiti, if you see this is the area of French Polynesia, this is Kiribati. Kiribati हमने देखा था, इक्वेटर वहां से निकलता है, राइट, किरीबाती का पूरे उससे। This is Tonga, this is Oceania, New Zealand, Australia, और दिस इज फ्रेंच पॉलिनेशिया। इसी का जो सबसे बड़ा आइलैंड है दैट इज ताहिती। सबसे बड़ा एरिया जो है वो ताहिती पड़ता है, दिस इज ताहिती। अब इससे समझ जाना कि यहाँ तो बिल्कुल बीच में दिखाया है, यहाँ पर आप साइड में दिखा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया से उतनी ही दूरी पर है जितना यहाँ पर है, ठीक है। तो फ्रेंच पॉलिनेशिया ये आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पड़ेगा, ठीक है। तो this is Tahiti, French Polynesia, और उसी का एक आइलैंड है ताहिती, है ना। तो कोस्ट है ताहि, मतलब ताहिती लार्जेस्ट आइलैंड है उसका, this is Tahiti. Cook Island, Tahiti, Tonga, Tonga हमने देखा था वॉल्केनो, ठीक है ना, एरप्शन हुआ था तगड़ा वाला। फिजी हम जानते ही हैं, वानातुआ हम जानते ही हैं। तो ये थोड़ा थोड़ा कुछ चीज़ें याद रखनी है। तो ये आपका साउथ अमेरिकन कोस्ट है, ये मैक्सिकन कोस्ट है, Japan, then this is China, this is Australia. यहाँ पर एक जगह पड़ता है येलो सी, नेक्स्ट वाले में येलो सी पर बात करेंगे। So this was all about this week's map in news, places in news. तो हमने ताहिती देख लिया, फ्रेंच पोलिनेशिया देख लिया, हम लोगों ने देख लिया ओमान, यूएई और यमन देख लिया, मसंदम पेनिनसुला देख लिया, सुहर, सालाला, दुक्म पोर्ट देख लिया, फिर हमने नॉर्थ टू स्ट्रीम देख ली, कैलिनिनग्राड देख लिया, नॉर्थ स्ट्रीम देख ली, Black Sea, Kerch Strait, Sea of Azov देख लिया, Sea of Marmara, Aegean Sea, Mediterranean Sea देख लिया, क्रीमिया देख लिया, फिर हमने देख लिया मेजर पासेस, दिफू, सेला, उसके बाद हमने देख लिया तवांग और Sela tunnel project, then Godavari estuary in Coringa wildlife sanctuary, then हमने देख लिया Khajjiar, this is Khijadiya bird sanctuary और खिजारिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और Bakhira wildlife sanctuary. This was all about places in news. अपना बहुत ध्यान रखिए। कैसा लगा ये प्रोग्राम प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you so much.